Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जुलाई मंथ के current affairs को डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो का Part-1 है, तो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पे पहली न्यूज है नए पार्लियामेंट हाउस के बारे में, जिसे आपको पता होगा हाल ही में 28 मई को, अ, आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। तो फ्रेंड्स इसका शेप कैसा था? तो इसका शेप था ट्रायंगुलर, ध्यान रखिएगा ये ट्रायंगल की शेप का था या ट्रायंगल की शेप का है। अगर साइज की बात करें फ्रेंड्स तो ये 10% छोटा है पुरानी बिल्डिंग से। जो पुराना हमारा पार्लियामेंट हाउस था या संसद भवन था उससे ये 10% छोटा है। साइज में छोटा है पर ध्यान रखिएगा कैपेसिटी और स्ट्रेंथ में ये उससे बड़ा है। कैसे? अगर लोकसभा की बात करें फ्रेंड्स तो पुराने वाली बिल्डिंग में लोकसभा की जो सीट थी वो थी आपकी 543। वहीं पर अगर न्यू पार्लियामेंट हाउस की बात करें तो वहां पे लोकसभा की स्ट्रेंथ है 888। इसी तरह अगर राज्यसभा की हम लोग बात करें तो पुरानी वाली बिल्डिंग में राज्यसभा की स्ट्रेंथ थी 250 और न्यू पार्लियामेंट हाउस में राज्यसभा की स्ट्रेंथ है 300। तो जगह का उपयोग बहुत ही समझदारी के साथ किया गया है कि छोटे में हम लोगों ने स्ट्रेंथ बढ़ा दी और कैपेसिटी बढ़ा दी है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर लोकेशन की बात करें तो ये आपका रायसीना हिल्स न्यू दिल्ली। अगर डिजाइन देखें तो डिजाइन तैयार किया है अहमदाबाद बेस्ड एचसीपी डिजाइन्स ने नए वाली बिल्डिंग का। फाउंडेशन स्टोन इसकी 2020 में रखी जा चुकी थी, अब जाकर के बनके तैयार हुआ है। इसके अलावा फ्रेंड्स इसके गेट्स पर कुछ स्टैचूज भी स्टेब्लिश किए गए हैं, जैसे गार्जियन स्टैचू हो गया, गज का स्टैचू हो गया नॉर्थ गेट पे, अश्व स्टैचू स्टेब्लिश किया गया है साउथ गेट पे, गरुड़ का स्टैचू लगाया गया है ईस्ट गेट पे। इसके अलावा राइजिंग सन्स, मकारा और शार्दुला स्टैचू ये यहाँ पर स्टेब्लिश किए गए हैं न्यू पार्लियामेंट हाउस में। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यह है कि पुराने वाला जो पार्लियामेंट था हमारा उसका इनॉग्रेशन 1927 में लॉर्ड इरविन के द्वारा किया गया था और नए वाले का इनॉग्रेशन आपको पता है। इसके बाद एक मूलभूत अंतर यह भी है फ्रेंड्स कि जो पुराना वाला हमारा पार्लियामेंट हाउस था उसमें सेंट्रल हॉल मौजूद था, क्योंकि वो सर्कुलर शेप का था, लेकिन जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसमें कोई सेंट्रल हॉल नहीं है। सेंट्रल हॉल का काम क्या होता था कि अगर कभी ज्वाइंट सिटिंग हमें लगानी होती थी लोकसभा और राज्यसभा की तो वो सेंट्रल हॉल में ही लगाई जाती थी पुराने वाले में। तो अब नए वाले में अगर सेंट्रल हॉल नहीं है तो जो ज्वाइंट सिटिंग होगी उसे कहां पर लगाया जाएगा, तो आप कह सकते हैं लोकसभा में लगाया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अगला न्यूज है हमारा first Airbus C two ninety five for India. India के लिए पहला एयरबस लॉन्च कर दिया गया है सी टू नाइनटी फाइव। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। तो फ्रेंड्स ये मीडियम टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, मीडियम टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट। इसको किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? तो एक स्पेनिश एरोस्पेस कंपनी है कासा, कासा के द्वारा इसे डिजाइन किया गया है। फ्रेंड्स इसके भारत में आते ही इंडियन एयरफोर्स दुनिया में सी टू नाइनटी फाइव का लार्जेस्ट ऑपरेटर बन गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद फ्रेंड्स टाटा इसके लिए दो इंपॉर्टेंट, अ, फैसिलिटीज डेवलप कर रहा है। तो टाटा के द्वारा जो मेन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है सी टू नाइनटी फाइव के लिए वो वडोदरा में डेवलप की जा रही है। वहीं पर अगर एरोस्पेस एंड डिफेंस कॉम्प्लेक्स की बात करें तो ये भी टाटा ही बना रहा है, ध्यान रखिएगा। एरोस्पेस एंड डिफेंस कॉम्प्लेक्स कहां पर बना रहा है? तो ये ढोलेरा में बनाया जा रहा है टाटा के द्वारा। And it will be the first private sector aircraft manufacturing facility. तो ये पॉइंट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है।
अगला न्यूज है हमारे पास, इंडिया का पहला कार्गो शिप सितवे पोर्ट में भेजा गया। अब सितवे पोर्ट कहां पर मौजूद है? तो ध्यान रखिएगा म्यांमार के रखाइन स्टेट में मौजूद है। रखाइन स्टेट और किससे रिलेटेड है? तो आपने पहले पढ़ा होगा कि जो रोहिंग्याज रिफ्यूजी हैं, जो रोहिंग्याज रिफ्यूजी हैं वो आपके म्यांमार के रखाइन स्टेट से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स म्यांमार की कैपिटल भी एग्जाम में पूछी जाती है, तो म्यांमार की कैपिटल क्या है? नईपीदो। नईपीदो म्यांमार की कैपिटल है, राजधानी है। रंगून जो है वो म्यांमार की कैपिटल नहीं है, इवन वो म्यांमार की लार्जेस्ट सिटी है, ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड्स जो सितवे पोर्ट डेवलप किया जा रहा है वो Kaladan multi modal transit transport project का ही एक पार्ट है। तो Kaladan multi modal transit transport project ये इंडिया के द्वारा फंडेड है, ध्यान रखिएगा। कलादन रिवर आपकी म्यांमार में बहती है, उसी के ऊपर ये multi modal transit transport project develop किया जा रहा है और सितवे पोर्ट इसी का एक पार्ट है। भारत क्यों इसमें पैसा लगा रहा है अपना Kaladan multi modal transit transit transport project में? तो हम कह सकते हैं कि इसके फुल्ली ऑपरेशनल होने के बाद हम इंडिया के ईस्ट कोस्ट को या फिर ईस्ट कोस्ट में जो हमारे स्टेट्स हैं उनको हम डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से। किसके द्वारा? सितवे पोर्ट के द्वारा। तो सितवे पोर्ट का एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी है इंडिया के रिस्पेक्ट में। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास सक्षम। अब सक्षम क्या है? तो it is a it is a project launched by Union Health Ministry. तो हेल्थ मिनिस्ट्री का ये एक प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट सक्षम, ध्यान रखिएगा। इसका फुल फॉर्म क्या है? Stimulating advanced knowledge for sustainable health management. तो फ्रेंड्स ये सक्षम एक लर्निंग मैनेजमेंट और इंफॉर्मेशन सिस्टम है, इसीलिए इसे एल एम आई एस भी कहा जाता है। तो सक्षम एल एम आई एस लिखा रहता है पूरा नाम, stimulating advance knowledge for sustainable health management which is nothing but a learning management and information system. तो हम कह सकते हैं ये एक डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म है which works under the aegis of Union Health Ministry. और फ्रेंड्स इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो National Institute of Health and Family Welfare के द्वारा इसे डेवलप किया गया है, जो कि कहां पर मौजूद है? तो न्यू दिल्ली आप कह सकते हैं, न्यू दिल्ली में ये मौजूद है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास द्वारिका एक्सप्रेसवे। तो द्वारिका एक्सप्रेसवे जो है ये भारत का पहला हम कह सकते हैं elevated eight lane access control expressway है, जो कि 29.6 किलोमीटर लंबा है। तो it is India first elevated eight lane access control expressway, जो कि 29.6 किलोमीटर लंबा है। इसको बनाने में टोटल कॉस्ट कितनी आई है? तो हम कह सकते हैं 9000 करोड़ रुपए की टोटल कॉस्ट आई है इस पूरे एक्सप्रेसवे को डेवलप करने में। फ्रेंड्स ये 34 मीटर चौड़ा है और इसका स्ट्रेच दिल्ली और हरियाणा तक फैला हुआ है, ठीक है। इसके बारे में कुछ फन फैक्ट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, जैसे द्वारिका एक्सप्रेसवे को बनाने में जितना स्टील यूज हुआ है, ध्यान रखिएगा आईफिल टावर में यूज्ड स्टील का वो 30 गुना है, मतलब आईफिल टावर से ज्यादा स्टील, इवन 30 गुना ज्यादा स्टील हमने इस एक्सप्रेसवे में ही यूज कर लिया है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर कंक्रीट की बात करें तो इस एक्सप्रेसवे को बनाने में जितना कंक्रीट लगा है वो बुर्ज खलीफा में जितना कंक्रीट लगा है उसका 6 गुना है। इसके अलावा फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि इस एक्सप्रेसवे में एक प्रावधान ये भी किया गया है कि इसमें 12,000 पेड़ लगाए जाएंगे, ट्रांसप्लांट किए जाएंगे, ठीक है। तो इन्वायरमेंट के दृष्टिकोण से, पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स।
अगला जो न्यूज है वो है वागशीर के बारे में। वागशीर क्या है, ये आप कह सकते हैं एक कैलवरी क्लास सबमरीन है जो कि प्रोजेक्ट 75 इंडियन नेवी का जो एक ऑस्पिशियस प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट 75, जिसमें हमने छह total Scorpene class attack submarine बनाने की बात की थी, उसका ये छठा और फाइनल प्रोजेक्ट है वागशीर, आईएनएस वागशीर। तो फ्रेंड्स ये कलवरी क्लास सबमरीन है, ध्यान रखिएगा। इसके सी ट्रायल्स स्टार्ट हो गए हैं और इसको किसके असिस्टेंट के द्वारा बनाया गया है, तो हम कह सकते हैं फ्रांस के असिस्टेंट से इसे डेवलप किया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट 75 इंडियन नेवी का एक प्रोजेक्ट था जिसमें हम लोगों ने ये संकल्पना ली थी कि हमें छह Scorpene class attack submarine develop करने हैं Mazagon dock sub ship builders limited में, मुंबई में। तो ये छठा और फाइनल है, सी ट्रायल्स स्टार्ट हैं, इसलिए ये हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आईएनएस वागशीर जो कि एक सबमरीन है। तो फ्रेंड्स प्रोजेक्ट 75 के तहत जो छह सबमरीन डेवलप किए गए हैं उनके नाम क्या हैं, तो हम कह सकते हैं आईएनएस कलवरी, खांडेरी, खरंज, वेला, वागीर और फाइनल अब डेवलप हो गया है आपका वागशीर। इसके बाद फ्रेंड्स अगला न्यूज है हमारे पास मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर कैंपेन। तो मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर कैंपेन, ये कैंपेन किसके द्वारा चलाया गया है, तो it is launched by the ministry of housing and urban affairs. अभी आपने हाल ही में ट्विटर पे देखा होगा कि एक हैशटैग बहुत वायरल हुआ था, hashtag triple R R R R. तो यहाँ पर रीयूज रिड्यूस एंड रिसाइकल का एक कैंपेन था, पूरे इंडिया में बढ़ चढ़कर लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। इसमें यह प्रावधान रखा गया है रखा गया है कि अर्बन इंडिया में जो भी अर्बन बॉडीज हैं वहां पर हम थ्री आर सेंटर डेवलप करेंगे, जिनका काम क्या होगा, वेस्ट को वेल्थ में बदलना। अब ये किस वेस्ट को वेल्थ में बदलने की बात की जा रही है, तो ध्यान रखिएगा हमारे पास अगर कोई भी कचरा या कूड़ा पड़ा हुआ है, सपोज कीजिए हमारे पास प्लास्टिक का कोई कचरा पड़ा हुआ है, तो हम अपने near by triple R centre में जाकर के सबमिट कर देंगे, वो इसको रिकंस्ट्रक्ट करेंगे, रिसाइकिल करेंगे और एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देंगे। ये वैल्यूएबल प्रोडक्ट किसी नीडी पर्सन को दे दिया जाएगा, तो हमारे लिए जो वेस्ट था वो इस नीडी पर्सन के लिए वेल्थ बन जाएगा। तो यही इसकी संकल्पना है वेस्ट टू वेल्थ की। Friends, triple R stand for reuse, reduce and recycle. तो मिनिस्ट्री आपको ध्यान रखना है, मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर campaign, it is associated with the ministry of housing and urban affairs. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास जी ट्वेंटी के लिए, जी ट्वेंटी को लेकर के वर्किंग ग्रुप मीटिंग अरेंज की गई है जी ट्वेंटी की। तो सबसे पहले जी ट्वेंटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बता दूं, रिवाइज करा दूं। फ्रेंड्स सेवनटीन्थ जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी 2022 की, तो वो कहां पर हुई थी? वो आपकी बाली इंडोनेशिया में हुई थी। बाली इंडोनेशिया में जो समिट हुई थी सेवनटीन्थ वाली, उसकी थीम क्या थी? तो हम कह सकते हैं रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ये इसकी थीम थी। और इसी समिट में ये बात की गई थी कि अब एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट जो कि 2023 में होनी है, उसमें प्रेसिडेंसी कौन करेगा? तो उसकी प्रेसिडेंसी हस्तांतरित की गई थी भारत को, इंडिया को। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट हुआ है वो इंडिया में हुआ है। उसकी भी थीम देख लेते हैं क्या है एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट की। तो जो एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट थी हमारी जो कि भारत में हुई है, तो इसकी थीम थी one earth one future one family and one future, one earth one family and one future, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट की थीम थी। इसके अलावा फ्रेंड्स अब देख लेते हैं, तो इसी के अनुसार जो दूसरी trade and investment working group meeting हुई है जी ट्वेंटी की, वो कहां पर हुई है? भारत की अध्यक्षता में, बेंगलुरु में, ध्यान रखिएगा। ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के ऊपर वर्किंग ग्रुप की मीटिंग बेंगलुरु में हुई है।
अगर इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर वर्किंग ग्रुप की मीटिंग मुंबई में हुई है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगला पॉइंट है हमारा mega beach clean up campaign. Mega beach clean up campaign ये आपका जुहू बीच पे चलाया गया है, ध्यान रखिएगा मुंबई जुहू बीच पे। और इस यही जो आपका third environment and climate sustainability working group meeting हुई थी, उसी के आप कह सकते हैं उसी का एक पार्ट है मेगा बीच क्लीन अप कैंपेन। उसके बाद फ्रेंड्स आप कह सकते हैं जो मेगा बीच क्लीन अप कैंपेन था, it is one of the largest Jan Bhagidari campaign under India G twenty presidency, ठीक है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं। अगला न्यूज है हमारे पास इंडिया कार्बन मार्केट आईसीएम। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रहा है अपना खुद का कार्बन मार्केट डेवलप करने का। अब ये कार्बन मार्केट काम क्या करेगा, तो हम कह सकते हैं कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट्स के थ्रू जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन होगा उसको हम प्राइस कर देंगे और अपनी इकोनॉमी को डीकार्बनाइज करने का प्रयास करेंगे। आपको पता होगा कि जो पेरिस क्लाइमेट डील हुई थी उसमें एक प्रावधान बनाया गया था कि अब जितने भी कंट्रीज हैं वो अपना INDC intended nationally determined contribution submit करेंगे यूएनएफ ट्रिपल सी में, यूएनएफ ट्रिपल सी में, United Nation Framework for Climate Change. तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो बात हुई थी इसी के आधार पर अब जो इंडिया ने अपना आईएनडीसी दिया है नेशनली डिटरमाइंड गोल, वो बताया है कि हम जो अपना carbon green house gas emission है उसको रिड्यूस करेंगे जीडीपी के 45% तक। कब तक? तो 2030 तक, और बेस लेवल हमने लिया है 2005 का। तो ये हमारा एनडीसी है। उसी तरह हर कंट्री ने अपना आईएनडीसी इसी आधार पर सबमिट किया है। तो अब ये इंडिया कार्बन मार्केट क्या है, तो हम कह सकते हैं इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि फ्रेंड सपोज कीजिए ये एक कंपनी है ए जो कि अमेरिका में है, एक डेवलप्ड कंट्री है, और एक कंपनी है बी जो कि इंडिया में है, और ये एक डेवलपिंग कंट्री है, हम सभी को पता है। अब यूएनएफ ट्रिपल सी के द्वारा ये जो आईएनडीसी सबमिट करने के बाद एक लिमिट जारी कर दी गई कि इस पर्टिकुलर लिमिट के इस पर्टिकुलर लिमिट से ज्यादा एमिशन अब कोई भी कंट्री नहीं करेगी। ये यूएनएफ ट्रिपल सी ने सपोज कीजिए एक टारगेट या एक बाउंडिंग मैकेनिज्म डेवलप कर दिया। तो अब ये जो अमेरिकन कंपनी सपोज कीजिए इसने इतना एमिशन किया, इस लिमिट से कम, आप कह सकते हैं ये जो पार्ट है ये इसका अभी बचा हुआ है और इसने अपना जो एमिशन टारगेट है वो कम कर दिया इस लिमिट के कंपैरिजन में। और वहीं पर अगर हम डेवलपिंग कंट्री की बात करें तो आपको पता है कि डेवलपिंग कंट्रीज में डेवलपमेंट के लिए जो एक्टिविटीज की जाती हैं उससे carbon green house gas emission ज्यादा होता है। तो सपोज कीजिए यहाँ पर इतना ज्यादा एमिशन हो गया लिमिट से, ठीक है, डेवलपिंग कंट्री के द्वारा। तो अब यहाँ पर ये जो इंडिया कार्बन मार्केट है या जितने भी इस तरह से कार्बन मार्केट बनाए गए वर्ल्ड में, वो इसी को बैलेंस करने का प्रयास करते हैं कि जो डेवलपिंग कंट्री है इनमें जितना ज्यादा एमिशन हुआ है और डेवलप्ड कंट्रीज में जितना कम एमिशन हुआ है उसको आपस में बैलेंस करके हम इस लेवल को इसी पर कांस्टेंट रखें जितना यूएनएफ ट्रिपल सी के द्वारा डिटरमाइन किया गया है, ठीक है। तो अब ये करेगी क्या कंपनी, इंडियन कंपनी जो कि एक डेवलपिंग कंट्री की कंपनी है, ये अमेरिकन कंपनी के पास जाएगी और इससे इसका ये जो बचा हुआ पार्ट है ये परचेज कर लेगी। ये बचा हुआ पार्ट क्रेडिट के फॉर्म में डेवलप कर दिया जाएगा और इंडियन कंपनी से परचेज कर देगी। या हम कह सकते हैं कि जो डेवलप्ड कंट्री है वो अपना क्रेडिट इंडियन कंपनी को सेल कर देगी ताकि इसके पास इतना ज्यादा एक्सेस एमिशन करने का परमिट आ जाए, ठीक है, लिमिट से। तो यही है, आप कह सकते हैं India carbon market buy and sell का मैकेनिज्म है to decarbonise Indian economy by pricing the green house gas emission, ठीक है।
इसके बाद फ्रेंड्स अगला न्यूज देख लेते हैं। अगला न्यूज है हमारे पास एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और एचपीसीएल मित्तल एनर्जी लिमिटेड के द्वारा एक एमओयू साइन किया गया है in the field of renewable energy. और ये बात कही गई है कि 250 megawatt round the clock power हम जनरेट करेंगे थ्रू रिन्यूएबल सोर्सेज। ठीक है, तो ये एक एमओयू साइन हुआ है एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और एचपीसीएल मित्तल एनर्जी लिमिटेड के द्वारा। अब एनटीपीसी के बारे में आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें पता होनी चाहिए कि ये एक सेंट्रल पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है एनटीपीसी। हम कह सकते हैं इंडिया का लार्जेस्ट एनर्जी कॉन्ग्लोमरेट है जिसको 1975 में डेवलप किया गया था। फ्रेंड्स ये एक महारत्ना कंपनी भी है जो भारत की 10 महारत्ना कंपनीज है उनमें से एनटीपीसी एक है। तो 10 महारत्ना कंपनीज कौन सी हैं, तो आप कह सकते हैं एनटीपीसी, इसके बाद ONGC, SAIL, Steel Authority of India Limited, भेल, इसके बाद गेल, बीपीसीएल, सीआईएल और पावर ग्रिड। तो ये इंडिया इंडिया की 10 महारत्ना कंपनीज हैं जिनको आपको ध्यान में रखना होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगली न्यूज है हमारे पास, इसरो ने हाल ही में जीएसएलवी एनईएस वन लॉन्च किया है और ये इंपॉर्टेंट, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है ध्यान रखिएगा, ये एक नाविक सीरीज का सैटेलाइट है। नाविक का क्या मतलब होता है, नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन। तो नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन के जो सैटेलाइट्स हैं, टोटल सात सैटेलाइट थे, ध्यान रखिएगा, जिसमें तीन सैटेलाइट थे वो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के थे और चार सैटेलाइट आपके जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट के थे। तो ये जीएसएलवी एनवीएस वन ये भी नाविक सीरीज का ही एक सैटेलाइट है। इसमें एक चीज ये आपको ध्यान रखनी होगी कि इस आप कह सकते हैं सैटेलाइट के साथ एक एटॉमिक क्लॉक स्पेस में भेजा गया है भारत के द्वारा, जो कि इंडिजिनसली बिल्ट है, मतलब भारत में ही बना है ये एटॉमिक क्लॉक और ये स्पेस में भेजा गया है। ठीक है, इसके बाद फ्रेंड्स नाविक सीरीज की जो सैटेलाइट्स हैं इनका पुराना नाम क्या था, तो हम कह सकते हैं I R N S S, Indian regional navigational satellite system. तो Indian regional navigational satellite system को बाद में हम लोगों ने नाविक बोला, नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन। और ये बिल्कुल ठीक उसी तरह एक रीजनल नेविगेशनल सैटेलाइट सिस्टम है जैसे कि आपका जीपीएस है अमेरिका के लिए, ग्लोनस है रशिया के लिए, बैदू है चाइना के लिए और गैलीलियो है यूरोप के लिए। तो उसी तरह इंडिया भी अपना एक आ, कह सकते हैं self navigational satellite system develop कर रहा है I R N S S या नाविक सीरीज के सैटेलाइट्स के तहत। और नाविक सीरीज के जो सैटेलाइट्स हैं वो टोटल कितना एरिया कवर करेंगे, तो हम कह सकते हैं इंडियन टेरिटरी के बॉर्डर के बियॉन्ड पंद्रह सौ पंद्रह सौ किलोमीटर का एरिया ये टोटल कवर करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास, हाल ही में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का ऑस्ट्रेलिया में एक विजिट हुआ है। वहां पर ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर है वो कौन है, तो हम कह सकते हैं प्राइम मिनिस्टर एंथनी एल्बनीज, ये ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं।
यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ऑस्ट्रेलिया के द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर प्रोवाइड किया गया है, ध्यान रखिएगा गार्ड ऑफ ऑनर ये कहां पर मिला है, ऑस्ट्रेलिया में मिला है। इसके साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुए in between India and Australia, जैसे कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मध्य एक comprehensive strategic partnership deal sign हुई है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मध्य migration and mobility partnership arrangement भी साइन किया गया है इसी विजिट के दौरान। और मेट्स ऑस्ट्रेलिया का एक इनिशिएटिव है, ध्यान रखिएगा, जिसको mobility arrangement for talented early professional scheme कहा जाता है, और इसका इंडिया के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस है मेट्स का। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा सकता है कि जो मेट्स है, मेट्स स्कीम या मोबिलिटी अरेंजमेंट स्कीम, ये किस देश में बनाई गई है, तो ऑस्ट्रेलिया ने इसको डेवलप किया है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला जो हमारे पास न्यूज है वो है जी सेवन समिट 2023 का। तो इसको होस्ट किसने किया है जी सेवन समिट को, तो ये जापान हिरोशिमा में होस्ट किया गया है जापान के द्वारा और आयोजित हुआ है हिरोशिमा में। इसमें पार्टिसिपेंट्स के तौर पर United States, United Kingdom, Canada, France, Germany, Italy, Japan और यूरोपियन यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव शामिल थे। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर जी सेवन समिट 2024 की बात करें तो ये इटली होस्ट करेगा। तो जी सेवन समिट 2023 जापान ने होस्ट किया है और जी सेवन समिट अगले साल का 2024 का इटली होस्ट करेगा, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन हमारा क्वाड समिट 2023 के बारे में। तो क्वाड समिट 2023 कहां पर हुआ है, तो यही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि क्वाड समिट 2023 ये आपका जापान में हुआ है, ध्यान रखिएगा। अब क्वाड में कितने कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं, तो क्वाड टोटल चार कंट्रीज से मिलकर के बना हुआ है। ये एक क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है, ध्यान रखिएगा। इन बिटवीन फोर नेशंस, चार नेशंस कौन से हैं, तो हम कह सकते हैं जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इंडिया, ठीक है। जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इंडिया, इन चार नेशन से मिलकर के आपका ये क्वाड सिक्योरिटी डायलॉग फोरम बनाया गया है। अब अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि क्वाड किसने प्रपोज किया था क्वाड का बनना, तो हम कह सकते हैं जापान के जो प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो आबे, 2007 में इन्होंने क्वाड के फॉर्मेशन को प्रपोज किया था इंक्लूडिंग इंडिया। तो क्वाड के रिस्पेक्ट में ये दो इंपॉर्टेंट मीटिंग है जो आपको पता होनी चाहिए कि क्वाड लीडर समिट अगर पूछा जाए 2024 की कहां पर हुई है, तो ये आपकी इंडिया में होगी। और क्वाड इन्वेस्टर समिट जिसे क्वाड इन्वेस्टर्स नेटवर्क, ये आपका क्वाड से रिलेटेड एक टर्म है, ध्यान रखिएगा। It is a network of investors and executives across Quad countries. जो क्वाड नेशंस है उसमें जो इन्वेस्टर्स होंगे उनका एक ग्रुप बनाया गया है जिसे क्वीन बोला गया है। तो Queen is associated with Quad investors network, ठीक है। इसी तरह अगर हम क्यूपोरा की बात करें तो क्यूपोरा क्या है, it is nothing but a Quad Indo Pacific Ocean Research Alliance. तो ये दोनों टर्म आपको याद रखना होगा कि किससे रिलेटेड है, क्वाड से रिलेटेड है। और क्वाड की लीडर समिट आपकी कहां पर हुई है, तो कहां पर होगी, तो आप कह सकते हैं 2024 में इसे इंडिया होस्ट करेगा। वहीं पर अगर हम क्वाड की समिट की बात करें, क्वाड समिट 2023, तो ये जापान ने होस्ट किया है।
आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास ऑपरेशन करुणा। भारत ने हाल ही में ऑपरेशन करुणा लॉन्च किया है किस कंट्री को मदद करने के लिए? तो हम कह सकते हैं कि साइक्लोन मोचा ने म्यांमार और बांग्लादेश की टेरिटरीज को बहुत ज्यादा हिट किया है। बहुत डिवास्टेटेड साइक्लोन था साइक्लोन मोचा, इसे सुपर साइक्लोन की संज्ञा दी गई है। इसका नामकरण यमीन ने किया है, ध्यान रखिएगा। और ये म्यांमार में जो इसने तबाही मचाई है उसको असिस्ट करने के लिए या उसको आप कह सकते हैं उसके रिजोल्यूशन में इंडिया के द्वारा ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया है, इंडियन नेवी के द्वारा ऑपरेशन करुणा। इंडियन नेवी की कौन कौन सी शिप इसमें इन्वॉल्व है? तो शिवालिक, कमोर्ता, सावित्री और घड़ियाल, ये इंडियन नेवी की चार शिप्स हैं जो इस पर्टिकुलर ऑपरेशन में इन्वॉल्व हैं। इसके अलावा फ्रेंड जो साइक्लोन मोचा है इसने बांग्लादेश की एक टेरिटरी है कॉक्स बाजार, जिसको आप कह सकते हैं वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिफ्यूजी कैंप, जो कॉक्स बाजार है ये पूरा इसने तबाह कर दिया है बांग्लादेश में। और म्यांमार में जो रखाई रखाइन स्टेट है जो कि रोहिंग्याज रिफ्यूजी का आप कह सकते हैं जहां से बिलोंग करते हैं, म्यांमार में इस टेरिटरी को साइक्लोन मोचा ने तबाह किया है। इवन जो कॉक्स बाजार है, India largest sorry world's largest refugee camp जो है, यहां पर भी मिलियंस ऑफ रोहिंग्यास को शेल्टर प्रोवाइड किया गया था। तो साइक्लोन मोचा ने एक तरह से देखा जाए तो इनको टारगेट कर करके यहाँ पर इस पूरी टेरिटरी को तबाह किया है। तो इसी के रिजोल्यूशन में या इसी के हेल्प में आप कह सकते हैं कि ऑपरेशन करुणा इंडियन नेवी के द्वारा चलाया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स अगला हमारा न्यूज है second cultural working group meeting of G twenty. ये कहां पर हुई है? तो second cultural working group meeting आपकी भुवनेश्वर में हुई है, ध्यान रखिएगा। इसमें थीम क्या थी? तो हम कह सकते हैं कल्चर यूनाइट्स ऑल, इसकी थीम थी। यहीं पर एक इंपॉर्टेंट सैंड आर्ट एग्जीबिशन भी लगाया गया था और ये सैंड आर्ट किसके द्वारा बनाया गया है? तो पद्मश्री अवार्डी सुदर्शन पटनायक के द्वारा सैंड आर्ट बनाया गया था पुरी बीच उड़ीसा पे, ठीक है। तो पुरी बीच पे सैंड आर्ट बनाया गया था जिसको नेशनल रिकॉग्निशन मिला है। इसके बाद फ्रेंड्स इसी second cultural working group meeting में उड़ीसा के कुछ ट्राइबल डांस का परफॉर्मेंस ऑर्गेनाइज किया गया। तो ट्राइबल डांस कौन कौन से थे उड़ीसा के? तो हम कह सकते हैं सिंगारी, संभलपुरी, ओडिसी और गोटीपुआ। गोटीपुआ नाम बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, it is nothing but a tribal dance associated with Orissa. इसके बाद फ्रेंड्स अगला न्यूज है हमारे पास साइक्लोन मोचा को लेकर के। तो ये कहां पर ओरिजिनेट हुआ है? तो ध्यान रखिएगा इसका ओरिजिन है बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में ये ओरिजिनेट हुआ है। यमीन ने इसका नामकरण किया है साइक्लोन मोचा का। यमीन ने इसका नामकरण मोचा क्यों किया है? तो ध्यान रखिएगा मोचा रेड पोर्ट पे, रेड सी पर एक पोर्ट सिटी है। रेड सी यानी कि लाल सागर पे ये एक पोर्ट सिटी है, बंदरगाह आप कह सकते हैं क्षेत्र है मोचा। इसी के नाम पर इसी साइक्लोन मोचा का नाम रखा गया है। इवन यहाँ पर ये जो पोर्ट सिटी है यहाँ पर एक बहुत ही फेमस कैफे भी मौजूद है जिसको कैफे मोचा बोला जाता है। तो इस कैफे का नाम दे दिया गया है यमीन के द्वारा इस साइक्लोन को। फ्रेंड्स ये साइक्लोन्स जो होते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं और टेम्परेट साइक्लोन्स होते हैं। साइक्लोन दो तरह के होते हैं। अगर ट्रॉपिकल रीजन में साइक्लोन्स जनरेट होते हैं अरेबियन सी ऑफ बे ऑफ बंगाल में तो उसे हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं। अगर आपका मिड लेटीट्यूड्स में साइक्लोन जनरेट होते हैं तो उसे हम टेम्परेट साइक्लोन या एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स का नाम देते हैं। तो फ्रेंड जो साइक्लोन्स होते हैं, स्पेशली जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, आप कह सकते हैं उत्तरी गोलार्ध या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं, दक्षिणी गोलार्ध में ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। तो ये पॉइंट भी एग्जाम में पूछा जाता है ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। साइक्लोन टर्म को सबसे पहले किसने कॉइन किया था? तो हम कह सकते हैं कि हेनरी पेडिंगटन, इन्होंने साइक्लोन टर्म सबसे पहले दिया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगली न्यूज है हमारी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने हिरोशिमा में महात्मा गांधी की एक मूर्ति का अनावरण किया है। तो ये मूर्ति ब्रॉन्ज की है और 42 इंच बड़ी है, ध्यान रखिएगा। इसको स्कल्पचर किसने किया है? तो it is sculpted by Padma Bhushan awardee Shri Ram Vanji Sutar. Ram Vanji Sutar के द्वारा इसे बनाया गया है। 42 इंच के महात्मा गांधी जी की प्रतिमा है और इसका अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में हिरोशिमा में किया है। और ये साइट किसके नजदीक है? तो आप कह सकते हैं मोतो यासु रिवर है आपका, वहां पर ये मौजूद है। यहीं पर एक इंपॉर्टेंट वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी मौजूद है यूनेस्को की, तो उसको हम लोग बॉम्ब डोम के नाम से जानते हैं। इसके दो और नाम हैं, जैसे गेंगबाकू डोम या फिर एटॉमिक बॉम्ब डोम। ठीक है, तो ये हिरोशिमा में हुआ है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चाइना ने हाल ही में अपना पहला सिविलियन एस्ट्रोनॉट स्पेस में भेजने का प्लान बनाया है। इनका नाम क्या है? तो गुई है शाओ। ये चाइना के पहले पहले सिविलियन एस्ट्रोनॉट हैं जो स्पेस में भेजे जाएंगे। और स्पेस में चाइना का जो स्पेस स्टेशन है उसका क्या नाम है? तो ध्यान ध्यान रखिएगा, ये आपका है तियांगोंग। तियांगोंग स्पेस स्टेशन, ये टी शेप स्पेस स्टेशन है जो चाइना का स्पेस स्टेशन है। अगर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात करें फ्रेंड्स, तो इसमें आपकी टोटल कितनी कंट्रीज हैं? तो नासा मतलब यूएस इन्वॉल्व है, रॉस कॉस्मोस मतलब रशिया इन्वॉल्व है, यूरोपियन यूनियन आपका यूरोपियन स्पेस एजेंसी से बिलोंग करता है, और सीएसए मतलब कैनेडियन स्पेस एजेंसी और जापान। तो इतने कंट्रीज इन्वॉल्व हैं टोटल इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। इसके अलावा चाइना का अपना इंडिपेंडेंट स्पेस स्टेशन भी मौजूद है जिसे तियांगोंग के नाम से जाना जाता है। 2030 तक चाइना अपने एस्ट्रोनॉट्स को मून पर उतारने का प्लान कर रहा है। ठीक है, तो ये भी न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारा इंडिया कनाडा मिनिस्ट्रियल डायलॉग्स के ऊपर। तो India Canada ministerial dialogues on trade and investment, ये आपका छठा संस्करण था एमडीटीआई का, और ये कहां पर हुआ है? तो ओटावा कनाडा में हुआ है। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स इंडिया और कनाडा के बायलैटरल रिलेशंस की बात करें तो ट्रेड में जो goods good trade trade in goods जो है, गुड्स में जो ट्रेड हुआ है इंडिया और कनाडा के बीच में, ये 12 बिलियन डॉलर पे पहुंच गया है 2022 में। पेंडेमिक के बाद, कोरोना पेंडेमिक के बाद आप कह सकते हैं इतना बड़ा इन दोनों कंट्रीज के बीच में जो एक बायलैटरल ट्रेड रिलेशंस बने हैं 12 बिलियन डॉलर के, ये दोनों ही कंट्रीज के लिए सराहनीय और सिग्निफिकेंस है। फ्रेंड्स, इंडिया ने हाल ही में कनाडा की जो टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उनको इनवाइट किया है और बोला है कि हमारे यहाँ जो कैंपस है वहां पर आप अपने इंडिपेंडेंट कैंपस एस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार ये भी एक स्टेप लिया गया है और आप कह सकते हैं एजुकेशन सेक्टर में इंडिया और कनाडा के बीच में ये एक इंपॉर्टेंट डील हुई है।
तो फ्रेंड्स अभी हम बात करेंगे न्यू एजुकेशन पॉलिसी की, कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में की कौन कौन से प्रावधान हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फ्रेंड्स न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो थी उसका एम क्या था, तो हम कह सकते हैं making India a global knowledge super power, making India global knowledge super power, ये एम था न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 का। इससे पहले जो एजुकेशन पॉलिसीज इंडिया में लाई गई हैं वो आपकी 1968 और 1986 में लाई गई हैं, 2020 से पहले, ध्यान रखिएगा। और अगर टारगेट की बात करें तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में टारगेट सेट किया गया था कि we have done universalisation of education, we have to done, uh, do universalization of education from preschool to secondary level with 100% gross enrollment ratio. जो जीईआर है हमें वो 2030 तक 100% बनाना है, ये इसका एम था। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ये की गई थी कि जो करंट 10+2 पैटर्न है हमारा उसको हम एक्सचेंज कर देंगे किससे, या रिप्लेस कर देंगे किससे, 5 3 3 4 से। तो 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 में क्या था, तो आप कह सकते हैं कि, अ, 3 से 8 साल तक के जो बच्चे हैं उनके लिए ये पहला वाला 5 एप्लीकेबल है। इसमें pre school plus class 1 और क्लास 2 इन्वॉल्व है। जो अगला 3 है वो हम कह सकते हैं क्लास 3 4 5 के लिए है, और उसके बाद फिर अगला जो 3 है वो हम कह सकते हैं 6 7 8 के लिए है, और 4 में आपका 9 टू 12 इन्वॉल्व है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका 5 3 3 4 सिस्टम है जिसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी में 10+2 को रिप्लेस करने के लिए लाया गया है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला न्यूज है हमारे पास कॉर्पेट। अब कॉर्पेट इंडिया और थाईलैंड के बीच में एक कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल है, ध्यान रखिएगा। It is a coordinated patrol in between India and Thailand. इसको कॉर्पेट, कॉर्पेट बोला गया है। ये इसका 35वां संस्करण था, थर्टी फिफ्थ एडिशन कहां पर हुआ है, तो आपका अंडमान सी में आयोजित किया गया है। और, अ, इंडिया का जो एक विजन है, विजन ऑफ सागर, जो कि आपका है security and growth for all in the region, इस विजन का ही एक पार्ट है ये आपका इंडिया और थाईलैंड के बीच में कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल जो होता है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हाल ही में आई ड्रोन के द्वारा एक सक्सेसफुल ट्रायल किया गया है run of, uh, blood bag delivery. तो ब्लड बैग को डिलीवर किया गया है, uh, आई ड्रोन इनिशिएटिव के तहत। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री की जो एक संस्था है ICMR, Indian Council of Medical Research, उसके द्वारा ये कंडक्ट किया गया है। तो I drone stands for what? ICMR drone response and outreach for north east. मतलब हम कह सकते हैं कि it was carried out in difficult geographical terrains including land, island, foothills and across the hills. तो ये जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है हमारा, वहां पर जो हमारे डिफिकल्ट टेरेन्स हैं, कोई अगर पहाड़ है तो वहां पर अगर हमें कोई मेडिकल रिलेटेड सप्लाई पहुंचाना है और वो अनएक्सेसिबल प्लेस है तो वहां पर हम ड्रोन का, ड्रोन की मदद लेंगे और ड्रोन की सहायता से वहां पर वो चीज पहुंचा दी जाएगी। पेंडेमिक टाइम पर, कोरोना टाइम पर आईसीएमआर के द्वारा एक और इंपॉर्टेंट काम किया गया था आई ड्रोन के द्वारा ही। हम कह सकते हैं कि जो वैक्सीन्स हैं कोरोना की, उनको, अ, जो अनरीचेबल या अनएक्सेसिबल प्लेसेस हैं वहां पर पहुंचाया गया था आसानी से, तो वो भी एक सक्सेसफुल ट्रायल था। और फिर ब्लड बैग जो है उसको क-, पहुंचाया गया है, आप कह सकते हैं किसी रिम-, रिमोट लोकेशन पे। तो ये ट्रायल किसके द्वारा किया गया है? It is conducted by ICMR, Indian Council of Medical Research, which works under the aegis of Union Health Ministry. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला हमारे पास न्यूज है प्रोजेक्ट स्मार्ट।
It is jointly launched by Ministry of Housing and Urban Affairs and Ministry of Railway. तो प्रोजेक्ट स्मार्ट क्या है? तो friends it is nothing but a station area development programme which is along the Mahsar project. Mahsar project क्या था हमारा? तो हम कह सकते हैं Mumbai Ahmedabad high speed rail project. तो Mumbai Ahmedabad high speed high speed rail project के तहत जो भी स्टेशन डेवलप किए जाएंगे उनको डेवलप करने के लिए प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है प्रोजेक्ट स्मार्ट। ठीक है, इसीलिए इसे स्टेशन एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी कहा जाता है। इसी में फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और जापान के इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी यानी कि जीका के मध्य एक एमओयू साइन किया गया है और इस एमओयू के अनुसार चार high speed rail station develop किए जाएंगे। तो वो चार स्टेशन कौन से हैं? तो एक आपका है साबरमती, सूरत, ये गुजरात में दोनों हैं, और विरार और थाने ये आपके मुंबई में है। तो ध्यान रखिएगा इसमें साबरमती जो है ये ब्राउन फील्ड डेवलपमेंट्स के तहत बनाया जाएगा और सूरत, विरार और थाने ये आपके ग्रीनफील्ड डेवलपमेंट्स के तहत डेवलप किए जाएंगे। अब ब्राउन फील्ड डेवलपमेंट और ग्रीन फील्ड डेवलपमेंट क्या होता है? तो फ्रेंड्स ब्राउन फील्ड डेवलपमेंट वो वो डेवलपमेंट होता है जो पहले से किसी बने हुए स्ट्रक्चर को दोबारा मॉडिफाई डेवलप करने के लिए किया जाता है। तो मतलब जो साबरमती हमारा स्टेशन है ये पहले से बना हुआ है, इसको स्क्रैच से नहीं बनाया जा रहा है, तो इसलिए पहले से बना है, इसको हम मॉडिफाई करेंगे, इसलिए इसे हम ब्राउन फील्ड डेवलपमेंट बोलते हैं। वहीं पर सूरत, विरार और थाने इन तीनों में ग्रीन फील्ड डेवलपमेंट है, मतलब इन्हें स्क्रैच से डेवलप किया जा रहा है। इसके बाद फ्रेंड्स अगला न्यूज है हमारे पास, इंडिया और इसराइल के मध्य industrial research and development corporation के ऊपर एक एमओयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि इंडिया इसराइल के मध्य इंडस्ट्रियल रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर एमओयू साइन किया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम आर्म इंपोर्ट्स की बात करें तो India is one of the largest importer of weapons from Israel, मतलब इसराइल से जितने वेपन्स एक्सपोर्ट किए जाते हैं ध्यान रखिएगा उसका 40% अकेले इंडिया कॉन्स्टिट्यूट करता है। ठीक है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर डिफेंस कुछ ही डिफेंस डील्स की बात करें इंडिया और इसराइल के बीच में, तो आपको याद होगा फैल्कन एवॉक्स, फैल्कन एवॉक्स जो कि एक airborne warning and control system है, ये हमने इसराइल से लिया था। कुछ ड्रोन्स इसराइल से हमने लिए हैं, जैसे उसमें आपका हिरॉन है, सर्चर टू है, इसके अलावा हरूप। तो हिरान और हरूप ये दोनों आपके इसराइल से ड्रोन लिए गए थे। बराक के बारे में आप सभी को पता है जो कि एक एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। और स्पाइडर, स्पाइडर की बात करें तो ये quick reaction anticraft missile system है जो कि हमने इसराइल से लिया है। ठीक है, तो ये कुछ डिफेंस डील्स हैं।